हाई डेवलपर्स, अब बात करने वाले हैं कि जावा के अंदर Method Overloading with Inheritance कैसे अचीव कर सकते हैं। एक रिसेंट video के अंदर हम लोगों ने नॉर्मल Method Overloading की बात कर ली थी। वहां हम लोगों ने देखा कि Method Overloading होता क्या है, overloading with inheritance, data type, constructor overloading, ये सारी चीजें देख ली थी। But Method Overloading with inheritance की बात नहीं करी थी, because मैं चाहता था कि मैं एक सेपरेट video बनाऊं Method Overloading with inheritance के साथ में। बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि मेथड ओवरराइडिंग तो Inheritance के साथ में पॉसिबल है, बट ओवरराइडिंग पॉसिबल नहीं है। सो, इसीलिए मुझे लगा कि एक मैं अलग से video बनाऊं, आपके लिए थोड़ी हेल्पफुल रहेगी। और इंटरव्यूज के अंदर बहुत बार थोड़ा ट्रिकी बना देते हैं Overloading को और बोल देते हैं कि Inheritance के साथ करके दिखाओ, राइट। सो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि Method Overloading क्या होता है। I know मैं आपको एक बार के लिए पहले बता चुका हूँ, video नंबर 56 के अंदर आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आपको डिटेल में देखना है तो Method Overloading. बट मेरा यहाँ पे जो मेन फोकस रहेगा वो रहेगा Method Overloading with inheritance. So मैं डायरेक्टली आपको एक बार के लिए डेफिनेशन बताऊंगा, बाद में मैं एक चाइल्ड एंड पेरेंट क्लास बनाऊंगा, इंप्लीमेंट करेंगे Method Overloading with inheritance और Interview Question डिस्कस करने वाले हैं। ऑलराइट, जब हम लोग Method Overloading की बात करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि एक क्लास के अंदर हमारे पास दो मेथड सेम नेम से हैं, बट उनके आर्ग्यूमेंट या फिर डेटा टाइप डिफरेंट डिफरेंट है, राइट। और जब हम लोग बात करते हैं Method Overloading with inheritance, तो हम लोग ये बोलते हैं कि पेरेंट एंड चाइल्ड क्लास दोनों के अंदर मेथड नेम तो सेम है, बट उनके पैरामीटर या फिर उनके डेटा टाइप वो अलग-अलग है, तब उसको हम लोग बोलते हैं कि ये एक Method Overloading है। ऑलराइट, कैसे कर सकते हैं इसको मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं एक न्यू क्लास बना लेता हूँ एंड न्यू क्लास का मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ let's say method overloading example 2, because I guess मैं एक क्लास पहले इस नाम से बना चुका हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। ऑलराइट, सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंपली एक मेन मेथड बना देता हूँ इसके अंदर। यहाँ पे सबसे पहले मेन मेथड मैंने बना दिया और सिंपली इसके अंदर, अब इसके अंदर लिखने की जरूरत नहीं है, मैं सिंपली दो एक क्लास बना रहा हूँ। सबसे पहले सो मैं क्या करूँगा, एक क्लास बनाऊंगा जिसका नाम रहेगा यूजर, राइट। सिंपल है, सेम क्लास हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर भी बनाई थी, सेम प्रोसीजर से सेम तरीके से समझेंगे। और यहाँ पे इसका नाम रख लेते हैं, एक क्लास का नाम EMP। सो मैं यहाँ पे एक मेथड बनाता हूँ जिसका नाम रखता हूँ गेट लॉगिन। इस नाम से क्लास बना सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, सॉरी मेथड बना सकता हूँ। और इसका मैं एक टाइप भी देख लेता हूँ, और बाय डिफॉल्ट आपको पता है कि हम लोग अभी के लिए वॉइड मेथड रखते हैं यूजली, राइट। और इसके अंदर मैं एक शाउट कर देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ यूजर लॉगिन, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पे एक और वॉइड गेट लॉगिन कर देता हूँ। अब ये क्या हो गया, एक पेरेंट एंड चाइल्ड क्लास। अगर ये इसको एक्सटेंड करेगा ना, extend user, so parent and जो चाइल्ड क्लास बनेगी ना, ये ओवरराइडिंग हो गई, ये जो चाइल्ड वाला मेथड है पेरेंट वाले मेथड को ओवरराइड करेगा। बट अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ एक कोई पैरामीटर पास, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर दिया स्ट्रिंग नेम, राइट। तो अब क्या होगा, ये हो जाएगा method overloading, because method name तो सेम है बट इसके पैरामीटर अलग अलग है, राइट। मैं आपको इसको अचीव करके दिखाता हूँ कैसे, मैं आपको बता रहा हूँ। So E M P, E one equal to, यहाँ पे ई एम पी एक एम्प्लॉय की मैं ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ, राइट, इस तरीके से। और अब मैं सिंपली क्या करके देखता हूँ, यहाँ पे ई वन डॉट लॉग इन, अगर मैं ई वन डॉट लॉग इन यहाँ पे कॉल करता हूँ तो आपके हिसाब से कौन सा फंक्शन कॉल होना चाहिए। इसके अंदर भी मैं क्या करता हूँ, जस्ट सिंपली लिख देता हूँ, सबसे पहले नेम और उसके बाद में यहाँ पे लगा दूंगा मैं लॉगिन, यूजर का नाम हो जाएगा, ठीक है, लॉगिन इस तरीके से। सो, अगर जब मैं गेट लॉगिन करूंगा तो इनमें से कौन सा मेथड कॉल होगा, डेफिनेटली ऊपर वाला मेथड कॉल होगा, बिकॉज इसके अंदर uh, हम लोगों ने पैरामीटर पास कर रखा और यहाँ से कोई भी पैरामीटर पास नहीं करा। सो, अब आप देखोगे जैसे मैंने गेट लॉगिन कॉल करा, इवन दोनों मेथड के अंदर गेट लॉगिन फंक्शन है बट ऊपर वाला कॉल होगा, बिकॉज जैसा मैंने आपको बताया ऊपर वाले पैरामीटर के फंक्शन के अंदर कोई भी पैरामीटर पास नहीं कर रखा, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ से इसको कॉल करा तो यूजर लॉगिन हो गया। बट अगर सेम मैं यहाँ से कॉल करता लेट से किसी नाम के साथ, जहां पे लिख देता पीटर, तो कौन सा कॉल होता, तो होता नीचे वाला कॉल। इसको हम लोग बोल देते हैं method overriding with inheritance, sorry overloading with inheritance. Reason being क्योंकि मेथड नेम हमारे पास सेम है, जस्ट पैरामीटर के होने से हम लोग एक मेथड को ओवरलोड कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो पीटर पीटर लॉगिन, ये हमारा जो चाइल्ड क्लास है वहां से जो डाटा है वो कॉल हो गया। सेम इसी तरीके से अगर आपके पास एक यहाँ पे भी सेम इसी तरीके से स्ट्रिंग नेम होता और यहाँ पे आप लेट से नेम से आप कॉल कर रहे होते, राइट, नेम, और यहाँ पे लिखते थे लॉगिन, और यहाँ पे आपका जो डेटा था वहां पे कुछ और आ रहा था, जैसे कि इंटीजर आ रहा होता, ठीक है, यहाँ पे होता पासवर्ड, मान लो कि यूजर का जो पासवर्ड है वो इंटीजर है, एक बार के लिए मान लेते हैं पासवर्ड ये होता था, और यहाँ पे आप कर देते जस्ट चाइल्ड यूजर लॉगिन इस तरीके से, लाइक जस्ट आप, मैं इजीली प्रिंट कर रहा हूँ ताकि आप पहचान पाओ, राइट। और यहाँ पे हम लोगों ने इंटीजर पास करा है, और अगर अब मैं यहाँ से स्ट्रिंग ही पास करूंगा तो ऊपर वाला कॉल होगा, बिकॉज जो लास्ट मैंने आपको ओवरलोडिंग करके दिखाई थी विद इनहेरिटेंस, वो with on the base of argument थी, वहां पे एक आर्ग्यूमेंट कम था एक ज्यादा था, आर्ग्यूमेंट में डिफरेंस था, बट यहाँ पे आर्ग्यूमेंट सेम है बट यहाँ पे डाटा टाइप डिफरेंट है। तो आप ये देख सकते हो पीटर लॉगिन यहाँ पे ऊपर वाला कॉल हुआ, और अगर मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ कुछ इंटीजर वैल्यू, लेट से कि मैंने यहाँ पे पास कर दिया ट्वेंटी, तो आप देखोगे नीचे वाला कॉल होगा, बिकॉज अब डाटा टाइप के बेस के ऊपर ओवरलोडिंग हो रही है। इंटीजर पास करा तो नीचे वाला कॉल हुआ, स्ट्रिंग पास करते तो ऊपर वाला कॉल होता, राइट। सो ऐसे क्वेश्चन इंटरव्यूज के अंदर पूछे जाते हैं। और राइट, एक बार तो मैंने आपको शायद आउटपुट नहीं दिखाया। सो, ऐसे क्वेश्चन इंटरव्यूज में पूछ लिए जाते हैं कि क्या मेथड ओवरलोडिंग Inheritance के साथ में या फिर पेरेंट चाइल्ड रिलेशन के अंदर पॉसिबल है? आंसर है डेफिनेटली पॉसिबल है और आप इस तरीके के एग्जाम्पल भी दे सकते हो। So thank you so much for watching this video. अगर आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप ये पूरी प्लेलिस्ट देखो, बिकॉज अभी के लिए यहाँ पे 58 वीडियोस दिख रहे हैं आपको और बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं। हर एक वीडियो के साथ आपको डिस्क्रिप्शन में कोड का लिंक मिल जाएगा और Interview Question, एग्जाम्पल, डेफिनेशंस वगैरह सब कुछ मिलते हैं, right. So thank you so much for watching this video and please मुझे सपोर्ट करो, video को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके एंड कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देके। Thank you guys.